हाय एवरीवन, होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। Nifty ANALYSIS में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले हम लोग एफ I D data देखेंगे, उसके बाद हम लोग देखेंगे डाउ जोन्स और नैस्डैक क्या कर रहा है, और फिर हम लोग सिर्फ निफ्टी का एनालिसिस देखने वाले हैं, किस तरीके से निफ्टी मूव करने वाली है कल। और कल है मतलब कल एक्सपायरी है और MONTHLY EXPIRY भी है, ठीक है। तो इस तरीके से हो सकता है कल बहुत बढ़िया मूव हमें देख-, देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले हम लोग एफ I D I data देख लेते हैं, इससे हम लोग क्या कंफर्म हो सकते हैं, इससे थोड़ा सा हमें व्यू पता चल जाता है कि बड़े लोग क्या करके गए हैं, ठीक है। बाकी और कुछ भी हम, हमें इससे नहीं करना है, बाकी हम लोग लेवल्स पे हम लोग लेवल्स को फॉलो करेंगे, ठीक है। सबसे पहले F I D I data check करते हैं। तो एफ आईज़ ने क्या किया है, ग्यारह सौ पिचासी करोड़ की बाइंग कर रखे है और डी आई ने तीन सौ करोड़ की बाइंग कर रखा है। ये भी तो टोटली दोनों ने बाइंग कर रखा है। इन दोनों की तरफ से मार्केट बुलिश है, ठीक है। मतलब दोनों ने बाइंग कर रखा है, जो भी चीज़ में कर रखा हो, हमें इस पर फोकस नहीं करना है। हम ये दोनों चीज़-, चीज़ों को हम लोगों ने देख लिया। अब हम देखते हैं अभी डाउ जोन्स और नैस्डैक को। डाउ जोन्स अभी दो सौ दस पॉइंट की गिरावट पे अभी चल रहा है। अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, देख लो रात को दस बज के बावन मिनट तिरपन मिनट हो रहा है। और अभी मार्केट में क्या कर रहा है, डाउ जोन्स गिरावट पे चल रहा है और हो सकता है कि यहाँ से रिकवरी हो सके, बट, uh, मुझे नहीं लग रहा। और नैस्डैक भी one twenty seven, one twenty eight point का गैप डाउन मतलब, uh, गिरावट पे चल रहा है। तो इस हिसाब से, uh, अभी, अभी कोई किसी भी प्रकार का मूव अपसाइड की तरफ दिख नहीं रहा उसमें। अब हम लोग डायरेक्टली हमारे चार्ट पे देखते हैं किस तरीके से कल हम लोग ट्रेड करने वाले हैं। तो हम लोग ट्रेडर हैं, इंट्राडे में ट्रेड करना होता है हम लोगों को। हमें क्या होता है, इंट्राडे में जो भी हम लोगों को प्रॉफिट हो, सेम डे हमें प्रॉफिट या लॉस लेके हमें जाना है। तो हमें ज़्यादा इधर उधर की बातें नहीं, लेवल्स पे हम लोग बात करेंगे। अ, जो भी मार्केट स्ट्रक्चर हो, अ, कल मार्केट कहाँ खुलता है उस हिसाब से कैसे काम करता है, इस पर फोकस करते हैं। तो सबसे पहली बात की अगर देखिए एक एक चीज़ देखते हैं। सबसे पहले अभी मार्केट की क्लोजिंग क्या है, अठारह दो सौ सत्तासी के आसपास से फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पर हूँ मैं। और मार्केट अगर मान लीजिए ज-, जैसे कि एफ आई बुलिश है और मार्केट गैप अप खुलता है तो इस लेवल के आसपास खुल सकता है अठारह तीन सौ उनतीस के आसपास, इससे थोड़ा नीचे या ऊपर या फ्लैट के आसपास, ठीक है। अठारह दो सौ सत्तासी हो रहा है और ये है तीन सौ छब्बीस, तीन सौ सत्ताईस, ठीक है, तीन सौ सत्ताईस का लेवल है, तीन सौ तीस का, तो तीस और तीस और इधर, अ, चालीस और तीन तैंतालीस, मतलब तैंतालीस पैंतालीस पॉइंट इतना इनफ है। तो इतना अगर गैप अप खुलता है तो यहाँ से एक ये फिब लेवल जो बता रहा है ना, ये एक फिफ्टी परसेंट का रिटेस्ट है इसका। तो हो सकता है यहीं से ये रिवर्स नीचे की तरफ आ जाए, यदि इसे नीचे गिरना हो तो, इसलिए बता रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे कोई भी कैंडल्स दिखे, जैसे कि एक रेजिस्टेंस है, कुछ इस प्रकार के कैंडल्स जो नेगेटिविटी दर्शाता है और, और एंट्री कोई, अ, बताए कि हाँ इस तरीके से एंट्री लिया जाता है, यहीं पर कोई पता चले तो आप लोग यहाँ पे बिंदास क्या कर सकते हो, सेल कर सकते हो। और जैसे ही इसके लो को, ये जो लो है अठारह दो सौ तिरसठ दो सौ साठ का जो लेवल है नीचे का, तो ये लेवल पे पहले भी यहाँ पे एसएल लगे हुए हैं, अ, पिछले दिनों भी यहाँ एसएल काफ़ी सारा लगा हुआ है। तो यहीं से मतलब कि एक बाइंग का है। यहाँ पे देखो पिछले डाटा चेक करोगे ना पिछले दिन, तो काफ़ी सारे यहाँ पे एक ये सपोर्ट रेजिस्टेंस जैसे काम कर चुका है। तो यदि ये नीचे ब्रेक करता है दो सौ साठ के लेवल को, तो मतलब नॉर्मल नीचे हमारे पास दो सौ बाईस का और दो सौ का एक जोन बच जाएगा। ये एक जोन है, दो सौ एक आपको पता है कि नीचे एक ज़बरदस्त सपोर्ट हो सकता है, दो सौ एक राउंड, राउंड नंबर है, तो यहाँ एक सपोर्ट हो सकता है प्लस दो सौ इक्कीस, ये एक जोन में यहाँ तक मार्केट आ सकता है अगर इसके यहाँ से किसी भी तरीके से नीचे क्रॉस करता है। तो इस चीज़ को आप लोग देखिएगा दो सौ साठ के लेवल को। और यदि मार्केट ऑलरेडी गैप डाउन खुले तो आप लोगों को क्या करना है, प्राइस एक्शन फॉलो करना है। मान लीजिए कि अठारह दो सौ बीस के आसपास ही मार्केट खुलता है तो इतना लंबा चौड़ा साठ पॉइंट का गैप डाउन है, लेकिन ध्यान, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए मार्केट अगर इसके बीच में खुलता है दो सौ चालीस, दो सौ पचास के आसपास, फिर भी हम लोग प्राइस एक्शन को फॉलो करेंगे। क्योंकि अगर मान लीजिए थोड़ा सा गैप फिल करके या यहाँ पे कल का जहाँ क्लोजिंग है वहाँ पे अगर रजिस्ट करके वापस पुल बैक करे तो हम लोग नीचे स्विंग पर हम लोग क्या करेंगे, इसे नीचे की तरफ सेल कर सकते हैं। ठीक है, यदि किसी भी कंडीशन में बाइंग का कोई ऐसा प्राइस एक्शन बनता है, मान लीजिए गैप डाउन खुलता है, नीचे आता है, फिर ऊपर क्रॉस करता है, इस तरीके से कुछ प्राइस एक्शन बनता है अपसाइड की तरफ, मान लीजिए यहाँ से यहाँ, यहाँ फ्लैट ओपनिंग हुआ इस तरीके से और यहाँ पे मार्केट गिरता है, फिर मान लीजिए यहाँ पे कोई दो सौ पचास का, यहाँ दो सौ पचास का लेवल है, यहाँ पे यहाँ से अगर किसी भी तरीके से बाइंग आ रहा है, कोई भी ऐसा कंडीशन बनता है बाइंग का, तो ये आप लोग देखिएगा, प्राइस को फॉलो कीजिएगा, कैंडल्स को फॉलो कीजिएगा, सपोर्ट रेजिस्टेंस देखिए। तो इस तरीके से मान यहाँ आने के बाद कोई प्राइस बन के फिर अप मूव देता है तो इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। गैप अप, गैप अप का कंडीशन बता दिया, फ्लैट का कंडीशन हो गया, नीचे ब्रेक करता है तो हम लोग सेल करेंगे, गैप डाउन खुलता है प्राइस एक्शन फॉलो करेंगे, गैप अप खुलता है तो यहाँ पे चेक करेंगे क्या यहाँ कोई सेलिंग का जोन बन रहा है। यदि गैप अप खुलता है और रुक के यहीं पर काफ़ी देर यहीं पर सस्टेन करके रुक के फिर वो अपर, अपर साइड क्रॉस करता है तो वो लोग, वो भी हम लोग देख सकते हैं। फिफ्टी एंड सिक्सटी परसेंट का यहाँ पे जोन है, तो यहाँ पे हो सकता है कि यहाँ से नीचे की तरफ, नीचे की तरफ पुल बैक आ जाए, नीचे की तरफ हमें, हमें ट्रेड मिल जाए तो बहुत बढ़िया है। क्योंकि अभी देखिए कुल मिला के जो यूएस में न्यूज़ चल रहा है, नेगेटिव न्यूज़ चल रहा है, जिस प्रकार का मार्केट अभी चल रहा है नेगेटिव चल रहा है, तो हो सकता है मार्केट फ्लैट ओपनिंग हो, गैप डाउन ओपनिंग हो और नीचे की तरफ हमें ट्रेड मिल सकता है, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी क्या है टॉप के आसपास चल रहा है। तो इस तरीके से आप लोग कल के लिए ट्रेड कर सकते हो। कल एक्सपायरी तो आप लोग अपने मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट के साथ आप लोग ट्रेड कीजिएगा। Without money management, risk management आप लोग ट्रेड मत कीजिएगा। किसी भी लेवल्स जो भी आप सभी को बताया हूँ, आपका कन्विक्शन होना चाहिए, आप लोग इसे चेक कीजिए। यदि आपका कंडीशन बनता है और आपका रिस्क मैनेज होता है तो उस हिसाब से आप लोग यहाँ पे ट्रेड कीजिएगा, अदरवाइज आप लोग ट्रेड मत कीजिएगा। तो thank you so much again. कोई भी ट्रेड कीजिए बिना स्टॉप लॉस, कोई भी ट्रेड आपका नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपका मनी मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मार्केट में टिकोगे तो कहीं ना कहीं सफल बनोगे, मार्केट से अर्ली आप लोग बाहर हो जाओगे तो कहीं भी सफल नहीं होने वाले हो। तो इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। So thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। निफ्टी में आप लोग ट्रेड कीजिए, उम्मीद करता हूँ जल्दी कामयाब हुई है। Thank you so much.